कैसे एक मंत्र दिलाएगा सरकारी नौकरी पाने में सफलता आपको। मगर पहले ये जानते हैं कि कौन सा ग्रह या ग्रह ऐसी स्थितियाँ सरकारी नौकरी या सरकार से जुड़कर कार्य करने में हमारी सहायता करते हैं। सरकारी नौकरी के लिए, गवर्नमेंट जॉब के लिए ग्रहों का संबंध ज्योतिष में सूर्य को सरकार और सरकारी कार्यों का कारक माना गया। सीधे मायने में कहें तो सूर्य ही राज्य पक्ष को संबोधित करता है। जो नेता हैं या जो सरकार चल रही है वो सूर्य के ही अधीन पे चलती है। हमारी कुंडली में और हर किसी की कुंडली का जो दसवां भाव होता है, कर्म भाव होता है, हमारी आजीविका या करियर की स्थिति को दिखाता है। कालपुरुष सिद्धांत के अनुसार दसवां भाव जो है वो शनि का रिप्रेजेंटेटर है, इसलिए शनि आजीविका या नौकरी का नैसर्गिक कारक भी है। और कुंडली का छठा भाव जिसे हम दास भाव कहते हैं वो नौकरी को दर्शाता है। इसलिए कोई भी अगर जो नौकरी करता है उसमें छठे भाव का इन्वॉल्वमेंट होना बहुत जरूरी है। अगर कुंडली में सूर्य बली है यानी कि स्ट्रांग है और वो स्ट्रांग होकर दसवें घर में बैठा है कुंडली के, या दशम भाव पर सूर्य की दृष्टि है, तो सरकारी नौकरी का योग बनता है। ऐसे लोग जो बड़े आईएएस ऑफिसर्स होते हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर्स होते हैं, उनका सूर्य अच्छा होता है, सूर्य बली होता है, बलवान होता है और कहीं ना कहीं उसका कनेक्शन दसवें भाव से बनता ही बनता है। अगर किसी की कुंडली में सूर्य और शनि एक साथ बैठे हों या शनि पर सूर्य की दृष्टि पड़ती हो तो सरकारी नौकरी का योग बनता है, क्योंकि कुंडली का दसवां भाव नेचुरली शनि को बिलोंग करता है कालपुरुष सिद्धांत के अनुसार। इसलिए अगर शनि और सूर्य का मिलन हो जाए तो व्यक्ति को सरकारी नौकरी पाने में सफलता जरूर मिलती है। अगर सूर्य बली होकर, बली सूर्य कब होता है? जब वो मेष राशि में हो, जब वो वृश्चिक राशि में हो, जब वो सिंह राशि में हो और उसके डिग्रीज अच्छी हों। अगर सूर्य बलवान होकर कुंडली के छठे भाव में हो तो भी सरकारी नौकरी का योग बनता है। सूर्य कुंडली के बारहवें भाव में हो तो भी सरकारी नौकरी का योग बनता है। इसका कारण यह है कि सूर्य बारहवें भाव में बैठकर छठे भाव को देखता है और छठा भाव क्या है? नौकरी का भाव, दासता का भाव। यदि किसी की कुंडली में शनि जो है वो सिंह राशि में हो, यानी कि सूर्य की राशि में हो और सूर्य ठीक स्थित हो, यानी कि बलवान हो सूर्य, तो भी सरकारी नौकरी का योग बनता है। इसके साथ साथ अगर कुंडली में सूर्य स्वयं राशि सिंह में हो, ये सिंह राशि जो है सूर्य की खुद की राशि है, और साथ साथ में अगर सूर्य उच्च का है, मेष राशि में उच्च का होता है और बली हो जाए, बलवान हो जाए, तो सरकारी नौकरी का योग बनता है। सूर्य और बृहस्पति, देवगुरु बृहस्पति का योग भी यदि शुभ भाव में बन रहा हो तो सरकार में कोई उच्च पद दिलाता है। ऐसे लोग नेता भी बनते हैं। अगर किसी की कुंडली में सूर्य का राहु से पीड़ित हो जाए या अष्टम भाव में हो, डिग्री में कमजोर हो जाए सूर्य या अन्य प्रकार की पीड़ित स्थिति में हो, तो सरकारी नौकरी में बाधा आ जाती है। इसलिए सरकारी नौकरी जो टिकी है वो सूर्य पर बहुत ज्यादा टिकी है। अगर आपकी कुंडली में सूर्य अच्छा है और बली है, बलवान है सूर्य, तो सरकारी नौकरी आपके लिए तैयार है। एग्जाम दीजिए और ले लीजिए।